chirag paswan को मैं ललकारता हूं कि आ जाए Hajipur से और माँ के आंचल में न छिपें, क्योंकि इन्होंने खुद कहा है कि मैं Hajipur से चुनाव लड़ूंगा। अब वो शब्द को अगर वो जी बैठ के बदलने लगे तब उसका बात अलग है कि हमारी पार्टी लड़ेगी। देखिए, जो सांसद अपने संसदीय क्षेत्र को पीठ दिखाकर भाग रहा हो और Hajipur में आके अपने जीजा जी से लिपट लिपट कर रो रहा हो और ड्रामा कर रहा हो।
Chirag ने ये तो नहीं कहा है कि वो लड़ेंगे Hajipur, कहीं उनका स्टेटमेंट नहीं है। मैंने खुद उनसे वन टू वन किया, उन्होंने कहा कि Hajipur पर सबसे बड़ी दावेदारी जो है वो लोजपा रामविलास। बात वही है,
पार्टी नहीं टूटा, यही तो दिक्कत है। इनको जो है नेता के पद से हटाया गया,
मतलब पार्टी से Chirag को बाहर किया गया।
नहीं बाहर भी नहीं गया। अभी भी संसद में यह लोक जनशक्ति पार्टी के सदस्य हैं। देखिए, आदतन ड्रामेबाज हैं। हम तो कहते हैं आपको, ये भीड़ किस तरीके से जुटाना है, पैसा खर्च करना है, बहुत उनके पास पैसा है, हम लोग क्या कह सकते हैं।
पार्टी में एक सांसद, आपके पार्टी में पांच सांसद, बाहुबली चेहरा सब सूरजभान सिंह से लेके Chandan Singh, एक और Chandan Singh यहाँ, आप बोल रहे हैं कि धनबल नहीं है आप लोग के पास।
क्या है, इनके पार्टी में स्वतंत्रता सेनानी लोग बैठे हुए हैं।
अच्छा, राजकुमारी देवी का आप मसला उठा रहे हैं, Chirag ने मान लीजिए उनको Hajipur नहीं बुलाया, आपका बात सही है, कहीं नहीं दिखी तो नहीं बुलाया गया होगा, पारस जी बुलाए उनको।
Chirag जी के साथ में रहे हैं, आप समझ सकते हैं कि जो अपने साथ वो ईयर ड्रॉप लेकर रहते हैं कि जब नहीं तब आंख में डाल के वो आंसू निकाल लेना। देखिए, उससे कुछ लोगों को आप धूल झोंक सकते हैं, लेकिन ये पूरी तरीके से आप जो स्क्रिप्टेड आपका जो कार्यक्रम रहता है, ये सबसे पब्लिक उबने लगी। तमाम अपर क्लास के जो लोग हैं, जो सवर्ण समाज से हैं, वो chirag paswan अपनी पार्टी से छांटते जा रहे हैं और उनको सवर्ण समाज उनको सपोर्ट कर रहा है।
प्रदेश अध्यक्ष ब्राह्मण है, प्रदेश राष्ट्रीय उपा, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भूमिहार हैं, संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष भूमिहार हैं।
सुन, सुनिए ना, वो तो फाइनेंसर लोग ना है, फाइनेंसर लोग किसी जाति का होता है।
Hajipur सीट को लेकर chirag paswan ने बड़ा दावा किया है। दावा ही नहीं किया, बजाबते रामविलास पासवान की पुण्यतिथि थी, उसमें वो Hajipur पहुंचते हैं, Hajipur को अपनी मां बताते हैं, वही बात कहते हैं जो कभी रामविलास पासवान कहा करते थे। Hajipur उनका आप कहिए पारंपरिक सीट भी रहा है उनके पिता का, दस बार चुनाव लड़े हैं, आठ बार जीते हैं, नब्बे प्रतिशत के आसपास वोट शेयर उनका रहा है, चार लाख चौबीस हजार का रिकॉर्ड भी उन्होंने बनाया है। तो अब दावेदारी जो है वहां पर chirag paswan की है, ये खुद chirag paswan कह रहे हैं। लेकिन सवाल तब खड़ा होता है जब उसी सीट से मौजूदा सांसद रामविलास पासवान के छोटे भाई pashupati kumar paras हैं, तो क्या उनकी सांसदी खतरे में है? क्या chirag paswan को बीजेपी से कोई इशारा मिला है, या क्या chirag paswan खुद विद्रोह का बिगुल फूक रहे हैं? इन तमाम मसलों पर चर्चा होगी। Chandan Singh हमारे साथ मौजूद है, लोजपा माफ कीजिएगा राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी के प्रवक्ता हैं, नेता हैं। क्या कहना है चंदन जी, अब तो chirag paswan ने बजाबते Hajipur में जाकर दावा ठोक दिया, आज नवादा पहुंचे थे, वहां भी उनका बात से तो यही लग रहा है कि नवादा में भी दावा ठोक रहे हैं। आपके सांसद Chandan Singh वहां से सिटिंग एमपी हैं।
देखिए, जो सांसद अपने संसदीय क्षेत्र को पीठ दिखाकर भाग रहा हो और Hajipur में आके अपने जीजा जी से लिपट लिपट कर रो रहा हो और ड्रामा कर रहा हो, मैं तो पूछना चाहता हूं आपके माध्यम से कि इनकी जो बड़ी माँ है आदरणीय राजकुमारी देवी जी, वो कहाँ हैं? पाँच जुलाई कोई साधारण डेट नहीं है, ये स्वर्गीय रामविलास पासवान जी की जयंती का अवसर था और chirag paswan जिस माँ को सिर्फ फोटो के लिए इस्तेमाल किए उस माँ को भूल गए। लेके जाना चाहिए था इनको, क्योंकि अगर इस परिवार में किसी का हक अगर सबसे ज़्यादा है स्वर्गीय रामविलास पासवान पे तो वह आदरणीय राजकुमारी देवी जी हैं। तो chirag paswan को विशुद्ध राजनीति करनी है। स्वर्गीय रामविलास पासवान जी ही Jamui में आपको उंगली पकड़ के आपको नॉमिनेशन कराया है और आपको संसद में पहुंचाया है और Jamui की जनता ने आपको संसद में पहुंचाया। लेकिन जो वादे आपने किए उसको पीठ दिखाकर, इस, इसी को कहा जाता है कि पीठ दिखाकर भागना।
सवाल सवाल एक है बीच में आपको टोक रहा हूं चंदन जी, Chirag ने ये तो नहीं कहा है कि वो लड़ेंगे Hajipur, कहीं उनका स्टेटमेंट नहीं है। मैंने खुद उनसे वन टू वन किया, उन्होंने कहा कि Hajipur पर सबसे बड़ी दावेदारी जो है वो लोजपा रामविलास की है, प्रत्याशी कौन होगा ये अभी तय नहीं है। अपना नाम थोड़े ही बोले हैं कि Jamui हम छोड़कर Hajipur आ रहे हैं।
देखिए, सबसे पहले तो ये पार्टी नहीं है, ये एक गिरोह है। अब आप कह लीजिए कि कैसे। देखिए, बीजेपी के किसी भी गठबंधन का जब बैठक होता है, सर्वदलीय बैठक भी होता है, उसमें आपको ये पार्टी नज़र नहीं आएगी। ये पार्टी कहीं अस्तित्व में ही नहीं है,
तो एनडीए का हिस्सा ही नहीं है, तो
एनडीए का हिस्सा ही नहीं है। लेकिन सर्वदलीय बैठक में तो अब अगर आप पार्टी का स्वरूप है तो आपके प्रतिनिधि भी होंगे और यह संभव नहीं है कि माननीय प्रधानमंत्री जी की तरफ से आपको निमंत्रण ना मिले। अभी मणिपुर के ऊपर बैठक हुई थी, देश के वो तमाम पार्टी, ठीक है बड़े नेता ना आए लेकिन छोटे नेता तो जा ही सकते हैं। तो क्या तो हमारे नेता यहाँ नहीं थे, कहाँ थे? तो लंदन में थे आपके नेता, आराम फरमा रहे थे,
हमारे नेता कैसे आप बोल दिए पर आपके नेता का क्या मतलब है? Chirag paswan.
मतलब हाँ, chirag paswan. तो जहाँ बिहार में समझिए कि आधा जगह बाढ़ में डूबने जा रहा है, वहाँ chirag paswan लंदन में आराम फरमा रहे थे। तो मैं कह रहा था कि इनकी पार्टी कहीं अस्तित्व में नहीं है। तो ये बिहार के तो चालीसों सीट पर ही तैयारी कर रहे हैं। ये विधानसभा में 136 सीट पर अकेले चुनाव लड़े, जमानत जब्त कराए और एक सीट पर राजकुमार सिंह जीते, वो भी इनके अहंकार के वजह से चले गए। तो अब लोकसभा में 40 सीट पर तैयारी कर रहे हैं, जाएं जाके अकेले लड़े ना चुनाव, कौन पूछता है इनको इस बार।
बीजेपी से इनको कुछ सिग्नल उग्नल मिला है तभी ना इतना कॉन्फिडेंस में है। हो सकता है बीजेपी बोल दिया हो, चूंकि देख रहा होगा भाई बड़ा भीड़ जुटता है chirag paswan का, कोई भी सब आवे नवादे का देखिए 500 लड़का आगे सेल्फी लेने के लिए दौड़ रहा है, गुलाब का फूल दे रहा है।
अब देखिए, इनका भीड़ तो सब भाड़े की भीड़ है।
अरे मैं तो वो सुनिए सुनिए वो भाड़ा का भीड़ आपके नेता क्यों नहीं जुटा लेते?
अब सुन, नहीं नहीं, हम लोग की जरूरत नहीं ना है, पैसा नहीं है उतना, जितना पैसा ये खर्च करते हैं अपने सभा के लिए हमारे पास नहीं है। इनके पास देखिए बहुत सारे धन पशु हैं, तो धन पशु हैं तो स्वाभाविक रूप से है कि भाई खर्च करके अपना भीड़ जुटाते हैं, मेहनत करता है लोग, पैसा खर्चा करता है, मेहनत करता है तो भीड़ आती है। कहाँ कोई दिक्कत है? हम कहाँ कह रहे हैं कि हमको दिक्कत है?
इनके पार्टी में एक सांसद, आपके पार्टी में पांच सांसद, बाहुबली चेहरा सब सूरजभान सिंह से लेके Chandan Singh, एक और Chandan Singh यहाँ, आप बोल रहे हैं कि धनबल नहीं है आप लोग के पास।
तो हम क्या है, इनके पार्टी में स्वतंत्रता सेनानी लोग बैठे हुए हैं। इनके पार्टी में आदरणीय हुलास पांडे जी स्वतंत्रता सेनानी हैं, राजू तिवारी जी हैं ना, ये लोग तो स्वतंत्रता सेनानी बहुत पुराने लोग हैं तो हैं।
नहीं नहीं, स्वतंत्रता सेनानी का सुनिए,
अरे सुन लीजिए, हमारे पास पांच सांसद हैं, हमको दिखाने की ज़रूरत नहीं है कि भाड़े की भीड़ देखिए कैसी होती है। नवादा से सांसद आदरणीय Chandan Singh जी हैं और chirag paswan वो तमाम सीटों पर अपना दावा कर रहे हैं कि सब जगह हम लड़ेंगे, वहाँ से वो लड़ेंगे। चूँकि देखिए कमिटमेंट इतना ही अपने नेताओं से कर चुके हैं और कलेक्शन चॉकलेट का कर लिए हैं, तो प्रेशर है।
किस नेता से किए हैं,
अब नाम मत खुलवाइए
किस पार्टी से किए हैं?
कि इन्हीं के पार्टी में बहुत सारे ऐसे जो आयात किए हुए नेता हैं, तो ये चॉकलेट जो है कि कलेक्शन करते हैं। ये एमएलसी के चुनाव में भी किए थे, अब लोकसभा के लिए भी किए होंगे। तो chirag paswan कहीं बिहार की राजनीति में कोई अस्तित्व नहीं रखते हैं। 2020 में भी जमानत जब्त हुआ और पिछले दो साल में दस उपचुनाव हुए, उसमें भी जमानत जब्त हुआ। तो हम लोग अभी कहीं से कहें यहाँ से लड़ेंगे वहाँ से लड़ेंगे, देखिए आदतन ड्रामेबाज हैं। हम तो कहते हैं आपको, ये भीड़ किस तरीके से जुटाना है, पैसा खर्च करना है, बहुत उनके पास पैसा है, हम लोग क्या कह सकते हैं।
अच्छा, राजकुमारी देवी का आप मसला उठा रहे हैं, Chirag ने मान लीजिए उनको Hajipur नहीं बुलाया, आपका बात सही है, कहीं नहीं दिखी तो नहीं बुलाया गया होगा, पारस जी बुलाए उनको।
देखिए वही तो हम कह रहे हैं कि इनको शायद जानकारी Chirag जी को नहीं है। मेरी जो जानकारी है कि अभी उन्होंने शायद आँख का ऑपरेशन कराया है, ठीक है, तो इस कारण से शायद बुलाए हो, कोई बात हुई हो, अब मैं उतना आपको कंफर्म से नहीं कर सकता हूँ, लेकिन संपर्क
जी, ये भी ये भी मुद्दा उठेगा क्या लोकसभा चुनाव में?
नहीं। देखिए मुद्दा आप जिस चीज़ के लिए मेरे कहने का संदर्भ है कि आप जिस चीज़ को इस्तेमाल करते हैं और आपने दिखाया कि किस तरीके से हम भावुक हो गए हैं। हम तो Chirag जी के साथ में रहे हैं, आप समझ सकते हैं कि जो अपने साथ वो ईयर ड्रॉप लेकर रहते हैं कि जब नहीं तब आंख में डाल के वो आंसू निकाल लेना, देखिए उससे कुछ लोगों को आप धूल झोंक सकते हैं, लेकिन ये पूरी तरीके से आप जो स्क्रिप्टेड आपका जो कार्यक्रम रहता है, ये सबसे पब्लिक उबने लगी है। कुछ विशेष कुछ ऐसा कीजिए, बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का जो स्लोगन दिए तो जनता जानना चाहती है। आप बोलते क्यों नहीं हैं कि Jamui को आप फर्स्ट बना दिए क्या, कि अब आप Hajipur को फर्स्ट बनाएंगे? आप लोग भी कई बार आप पर स्टेटमेंट दिए हैं बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट का क्या हुआ? Jamui से आप नौ साल रहे हैं, कोई साधारण ये टाइमिंग नहीं है। मैं तो कहूँगा उदीप जी आपको कि आप इस पर एक प्रश्न कीजिए कि आखिर अगर कोई व्यक्ति अगर कहता है कि हम बिहार को फर्स्ट बनाएंगे और मेरे पास एक रोड मैप है, तो आप Jamui को तो बनाए होंगे ना। अब केंद्र सरकार की योजनाओं को आप अपना बताने लगते हैं। अरे आप तो अभी एक सर्वे आया है कि जिसमें देश भर के सबसे फिसड्डी सांसदों में chirag paswan का नाम आया है। ये सांसद नीति का भी फंड जो है इस्तेमाल नहीं कर पा रहे हैं। ये संसद का
कौन सा ये कौन सा सर्वे आ गया?
ये संसद मैं आपको भेज दूंगा, अभी नाम एग्जैक्ट याद नहीं है लेकिन मैं आपको भेज दूंगा। ये सा नए संसद भवन के लोकार्पण में, जहां की अगर आप कहते हैं कि हम प्रधानमंत्री के नीतियों में विश्वास करते हैं, जबकि वो वही प्रधानमंत्री हैं जिनके नोटबंदी पर प्रश्न उठाते हैं और अग्निवीर योजना का पर आप प्रश्न उठाते हैं। अपने ही बगल के देखिए, गोरखपुर से सांसद हैं रवि किशन जी, उनकी बेटी इसी योजना के माध्यम से डिफेंस को ज्वाइन कर रही हैं। chirag paswan को सार्वजनिक रूप से पहले एनडीए ज्वाइन करने से पहले माननीय प्रधानमंत्री जी से माफी मांगनी चाहिए कि हमसे गलती हुई है।
अच्छा, आप लोग तो एनडीए का हिस्सा हैं।
जी बिल्कुल।
Hajipur पे क्या आपको इनपुट अभी लग रहा है? पारस जी लड़ेंगे, बीजेपी लड़ाएगी या बीजेपी कॉम्प्रोमाइज कर लेगी chirag paswan के साथ? क्योंकि देखिए, एक जनरल परसेप्शन जो बिहार में है कि एक बड़ा वोट तबका, और सिर्फ दुसाध वोटर्स की बात नहीं है, chirag paswan की एक्सेप्टेबिलिटी जो है वो फॉरवर्ड लॉबी में भी है, ओबीसी में भी है। तो क्या लग रहा है, मतलब Hajipur पे बीजेपी कॉम्प्रोमाइज कर लेगी Chirag के साथ?
तमाम तमाम अपर क्लास के जो लोग हैं, जो सवर्ण समाज से हैं, वो chirag paswan अपनी पार्टी से छांटते जा रहे हैं और उनको सवर्ण समाज उनको सपोर्ट कर रहा है।
इनपुट क्या है आप लोगों का? क्या बात। प्रदेश अध्यक्ष ब्राह्मण है, प्रदेश राष्ट्रीय उपा, राष्ट्रीय उपाध्यक्ष भूमिहार हैं, संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष भूमिहार हैं।
अरे सुन लीजिए, सुन लीजिए, अरे सुन लीजिए, सुन लीजिए, सुनिए ना, वो तो फाइनेंसर लोग ना है, फाइनेंसर लोग किसी जाति का होता है। सुन लीजिए, देखिए chirag paswan चंद मुट्ठी भर जो फेसबुकिया बच्चे हैं ना, उनके नेता हैं। जो next CM chirag paswan, chirag paswan जिंदाबाद, chirag paswan सीएम होंगे, वो जो फेसबुक पे सक्रिय रहते हैं, ये मात्र उनके नेता हैं। मैं आपको दावे के साथ कहता हूँ उदीप जी, और आगे भी आपसे बात होगी होगी। chirag paswan को मैं ललकारता हूँ कि आ जाए Hajipur से और माँ के आंचल में न छिपें, क्योंकि इन्होंने खुद कहा है कि मैं Hajipur से चुनाव लड़ूंगा। अब वो शब्द को अगर वो जी बैठ के बदलने लगे तब उसका बात अलग है कि हमारी पार्टी लड़ेगी। अब सुन रहे हैं कि आप शायद माताजी को ला रहे हैं यहाँ पर चुनाव लड़ाने के लिए।
उल्लास पांडे ने तो आज कहा है कि रीना पासवान लड़ सकती हैं Hajipur से।
अब बताइए, देखिए यहाँ भी आप कहिएगा कि हम आदरणीय राजकुमारी देवी जी का नाम ले रहे हैं। देखिए, 40 साल तक उनको 12 जनपद में घुसने नहीं दिया गया उदीप जी। अब कौन घुसने नहीं दिया गया मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन उसी 12 जनपद में जहां स्वर्गीय रामविलास पासवान जी रहा करते थे, आप गेट से घुसते के साथ दाहिने साइड में बहुत बड़ा हॉल हुआ करता था, बहुत बड़ा हॉल, और Hajipur संसदीय क्षेत्र से और तमाम बिहार से लोग जाते थे, जिनको एम्स में दिखाना रहता था बिहार या दिल्ली में कोई उनको काम था तो वहाँ रहते थे, खाना बनाते थे। स्वर्गीय पासवान जी वहाँ पर आकर सबसे हाल समाचार लेते थे, डॉक्टर से मिलना है, क्या करना है, और आर्थिक मदद भी करते थे। chirag paswan 2014 में जैसे ही सांसद बने, सबसे पहले काम किया कि उस हॉल को तोड़वाया और वहाँ पर अपना ऑफिस बनाए और Hajipur को के लोगों को 12 जनपद में घुसने पर रोक लगा दी और टाइमिंग फिक्स कर दी उदीप जी। और ये आप Hajipur में जाकर इसका आप सर्वे कर सकते हैं। तो आप ये मत बताइए कि Hajipur में chirag paswan हर एक जाति या समूह में वो बहुत स्वीकार हैं, क्या किए हैं Hajipur के लिए कि बहुत स्वीकार हो गए। देखिए, pashupati kumar paras जी लगातार 77 से सेवा कर रहे हैं। अब कोई कल का बच्चा ही ना बताए कि चुनाव कैसे लड़ा जाता है, जीता जा सकता है। Jamui का भी चुनाव जो है आदरणीय pashupati kumar paras जी ने लड़कर पर्दे के पीछे से और जितवा कर पहुंचा दिया सदन। तो हम लोग बहुत बड़ी बड़ी बात नहीं करते हैं, चुनाव के मैदान में हम लोग ये दिखाएंगे। और अपनी माँ के लिए जब chirag paswan की माँ के लिए आदरणीय हुलास पांडे जी को बहुत ममता है, थोड़ा ममता आदरणीय राजकुमारी देवी जी के लिए भी अगर दिखा देते तो लगता कि उनके साथ भी न्याय हुआ है।
चलिए एक अंतिम सवाल, अंतिम अंतिम सवाल, उत्तराधिकार बेटा का होता है कि भाई का होता है? मैंने इस पर एक डिस्कशन भी किया था कि अभी तक किसी भी चीज़ पर, किसी भी चीज़ में उत्तराधिकारी कौन होता है, बेटा होता है या भाई होता है?
संपत्ति पे किसी भी चीज में अलग चीज।
भाई हिस्सेदार हो सकता है, उत्तराधिकारी तो बेटा ही होता है। अगर इसको आप पूरा आप देखिए ना,
अच्छा, आप मानते हैं कि इस देश में लोकतंत्र है या प्रजातंत्र है?
हाँ।
तो यहाँ राजा का बेटा राजा बनेगा कि जो हकदार होगा वो बनेगा? आप बताइए, आप तो वरिष्ठ पत्रकार हैं।
हाँ ठीक है, वरिष्ठ वरिष्ठ नहीं है पहला चीज। सुनिए सुनिए, ये तो अच्छा बात है, ये तो भाई फिल्म का डायलॉग है, लेकिन हकीकत जमीन पर क्या है हमको एक बात बताइए अभी।
नहीं नहीं, पत्रकार हैं ना। नहीं नहीं, डायलॉग नहीं,
और एक बात और गौर करने वाला है, एक बात और गौर करने वाला, चंदन जी सवाल पूरा सुन लीजिए, सवाल पूरा सुनिए कि पार्टी वहीं टूटी है जहां चाचा भतीजा आता है।
मतलब ये हम हम यही चीज का नहीं। हाँ,
हम कितना एग्जाम्पल दे आपको, सुनिए, बाला साहब ठाकरे के भतीजे राज ठाकरे पार्टी तोड़े, शरद पवार के भतीजे अजीत पवार पार्टी तोड़े। अब बिहार में उल्टा हुआ कि रामविलास पासवान की पार्टी उनके सगे भाई तोड़ दिए, मतलब चाचा ही तोड़ दिए। तो एक बात तो मानिएगा ना कि उत्तराधिकार, आप चूंकि चूंकि आप चूंकि सुनिए, लोकतंत्र का आप जो बात कर रहे हैं, तेजस्वी यादव के समय लोकतंत्र कहाँ चला जाता है?
मतलब यही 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 अब सुन लीजिए, हम सब समझ गए आपका प्रश्न।
अगर लोकतांत्रिक तरीके से ही देखिए तो उद्धव ठाकरे ही क्यों बाला साहब ठाकरे के उत्तराधिकारी हुए?
सुन लीजिए, आप सुन लीजिए, आप प्रश्न कर लिया, प्रश्न का आपका हम सिलसिलेवार जवाब देते हैं।
देखिए, स्वर्गीय बाला साहेब ठाकरे का अगर आप जिक्र किए हैं तो उद्धव ठाकरे और राज ठाकरे की भूमिका में बहुत अंतर था। राज ठाकरे संगठन के अंदर काफ़ी लोकप्रिय थे, लेकिन जब सत्ता का हस्तांतरण करने का जब आया, संगठन जब सौंपने का बात आया, जिसको विरासत कहा जाता है, विरासत जैसे संपत्ति में पिता अपना जो है कि संपत्ति पुत्र को लिखता है, उसी तरीके से बाला साहेब राज ठाकरे को इग्नोर करते हुए उद्धव ठाकरे को अपना विरासत सौंपे, लेकिन उसके बावजूद राज ठाकरे कभी राजनीति से समाप्त नहीं हुए। जहाँ तक बात रही शरद पवार जी की, शरद पवार जी अपनी बेटी को सुप्रिया सुले को राजनीतिक वारिस बनाए, लेकिन अजीत पवार को राजनीति से हटा नहीं पाए। आज इसका हालात हुआ कि आप देख रहे हैं कि वहाँ पर शरद पवार जी की पार्टी टूट गई। जहाँ तक बात रही pashupati kumar paras जी और chirag paswan जी में, हाँ सुन लीजिए सुन लीजिए, देखिए संघर्ष जिसने किया होगा वो समझ सकता है।
शिवपाल यादव और अखिलेश यादव भी हैं, चाचा भतीजा कहीं नहीं बना है।
मैं बार बार आपसे कहता हूं कि chirag paswan सोना का चम्मच लेके पैदा हुए हैं, अब pashupati kumar paras जी संघर्ष से यहाँ पहुंचे हैं। अलौली भी जब विधानसभा से जब वहाँ से जब वो Hajipur शिफ्ट हुए स्वर्गीय रामविलास पासवान जी, तो उस समय शिक्षक थे आदरणीय pashupati kumar paras जी।
हम्म।
उस समय भी जिद करके रामविलास पासवान जी इनको जो है विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए मजबूर किया और ये विधानसभा में पहुंचे। और Hajipur में भी, Hajipur में भी अगर आपको याद होगा तो Hajipur 2019 में ये
पारस जी।
पारस जी ये मंत्री थे बिहार सरकार में, ये पशुपालन मंत्री थे, और ये बोले कि भैया मेरा तो प्रमोशन नहीं डिमोशन है, हम ऑलरेडी मंत्री हैं।
पशुपालन मंत्री थे, बिल्कुल।
बोले कि नहीं, ये हम जानते हैं कि Hajipur के साथ न्याय सिर्फ तुम ही कर सकते हो। जबकि उससे पहले Chirag को मनाया गया और स्वर्गीय पासवान जी मनाने का प्रयास किए, पूरे पार्टी मनाने का प्रयास की, लेकिन chirag paswan का मन नहीं पसीजा, मन नहीं पसीजा। चूंकि रामविलास पासवान जानते थे कि मेरा भाई है, ये न्याय करेगा Hajipur के साथ। आज क्या बात है कि आपको Hajipur की याद आने लगी? पिता की विरासत 2019 में आपको याद नहीं आई, आपको क्यों अभी याद आई? तो इसलिए कि आपको सामने से Jamui में हार का डर है। अब स्पष्ट आपको दिख रहा है कि वहां आपका शायद जमानत नहीं बचे, वहां तो हम लोग को प्रयास भी करने की जरूरत नहीं है, वहां ये खुद हार जाएंगे, तो पीठ दिखाकर भाग रहे हैं। तो अब ऐसे लोग अपनी अगर सगी माँ के लिए जिनकी ममता जग जाए कि मेरी माँ आदरणीय रीना पासवान ही Hajipur से लड़ेंगी, तो अब हम लोग क्या ही कह सकते हैं। अब इसमें आप अगर कहिएगा कि भाई परिवारवाद chirag paswan कह रहे हैं तो अच्छा थोड़े लगेगा।
चलिए, तो <clears throat> लड़ाई किस स्तर पर है आप देख सकते हैं। हमने कई तरह के सवाल किए और चाचा भतीजा का तो हमने एग्जाम्पल भी दिया, शिवपाल यादव से अखिलेश यादव का देख लीजिए, उद्धव ठाकरे और राज ठाकरे का देख लीजिए, बाला साहब ठाकरे का प्रकरण देखिए, फिर अजीत पवार, शरद पवार, और बिहार में भी चाचा भतीजा का वही है। अब तो खैर
क्या सतहत्तर से आप देख नहीं रहे हैं, अरे उन्नीस से न विधायक हैं ये। आप ऐसा थोड़े ही कह सकते हैं कि राजनीतिक वारिस हैं, इसको ये किए हैं।
ठीक है, नहीं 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 नहीं,
ये उतना मेहनत करके अपने आप को बनाए हैं काबिल, तब स्वर्गीय पासवान जी खुद जीवित रहते सदन पहुंचाने काम किए हैं। आप उनके पीठ पीछे का आरोप नहीं लगा सकते हैं, लेकिन chirag paswan उनके स्वर्गवास होने के बाद दावा कर रहे हैं कि ये मेरी संपत्ति है।
क्योंकि स्वर्गवास होने के बाद ही पारस जी ने पार्टी भी तोड़ा।
ये अरे पार्टी नहीं तोड़ा। अब आइए, अब आप अब खत्म मत कीजिए कार्यक्रम, इसलिए कि देखिए जब chirag paswan और इनके बनारस वाले जो मित्र हैं, जब इनका आतंक जब इनका आतंक बढ़ गया पार्टी पर, तो आपके पांच सांसद टूटे और सांसद भी पार्टी नहीं टूटा, यही तो दिक्कत है।
सौरभ पांडे तो किसी भी कारण, किसी भी किसी भी कारण टूटा ना चंदन जी, बात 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 वही है,
इनको जो है नेता के पद से हटाया गया,
मतलब पार्टी से चिराग को बाहर किया गया।
नहीं बाहर भी नहीं गया। अभी भी संसद में यह लोक जनशक्ति पार्टी के सदस्य हैं। ये जिस सिंबल पर लड़े हैं वो सिंबल इन्होंने जानबूझकर ये हाईकोर्ट में इस विषय को ये लेकर गए। अब आपको हम हटा दिए अभी पत्रकार के पद से, कैमरामैन बना दिए, तो आप अभी इस, बिहार टॉप को ही आप छोड़ दें, तो ये तो आपकी गलती ना है। chirag paswan नेता सदन नहीं रहे, इनका जो जो इनका आचरण था पांचों सांसदों के प्रति वो काफी दुर्भावनापूर्ण था। क्यों आपको बार बार आप ही के नेता छोड़कर जा रहे हैं? कभी सांसद छोड़ देते हैं पांच, कभी आपके एक विधायक जो 2020 में जीते राजकुमार सिंह वो आपको छोड़कर चले गए, आपको आपके प्रवक्ता और अच्छे अच्छे आपके वक्ता लोग आपको छोड़कर जा रहे हैं, तो कोई तो वजह होगी ना। सारे लोग गलत और सिर्फ chirag paswan सही। उदीप भाई, ये कैसे संभव है? मतलब आप हम सभी पर अगर आप उंगली उठाइएगा तो कोई तो कारण होगा कि chirag paswan को लोग छोड़कर जा रहे हैं। और जो लोग कहेंगे कि आज उनके साथ हैं, हम कह रहे हैं कि 2024 के टिकट के बहुत दावेदार उनके पास हैं जो ऑलरेडी chirag paswan जिससे चॉकलेट ले चुके हैं।
चलिए, तो इस चर्चा में इतना ही। आप बने रहिए The Bihar Top के साथ। मेरा नाम उदीप तारन है, मेरे साथ Chandan Singh मौजूद थे। बहुत बहुत शुक्रिया।